हेलो फ्रेंड्स, स्टांडर इलेवन, वी आर टोकिंग अबाउट दा कैस्ट बूक एंड इट्स टाइप्स, जिसमें हमने आके सिंपल कैस्ट बूक देखी थी, अब हमें दो कॉलम की, कैस्ट बूक की कैस्ट बूक देखने हैं, एक्जामपल टू, प्रिपेर दे टू कॉलम कैस्ट बूक, कैस्ट एंड डिस्काउंट कॉलम, औफ स्री, गिरिष भाई, फ्रॉम, दे फॉलवेंग ट्रांजेक्शन, टू तू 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 प्टिन, सेम इसके जैसे सिंपल ही बनानी है, इसमें दो कॉलम, एक कॉलम यहां बढ़ गई, डिस्काउंट की, बागी सेम आगे लिका था, वैसे ही लिखना है, ओके, ओपनिंग कैस्ट बैलेंस, एट ताउजन, डिस्काउंट की कोई कैस्ट बैलेंस नहीं होता है, तो यहां सिर्फ ओपनिंग कैस्ट बैलेंस लिख देनी है, डेविट साइड, गूड्स ओफ दे सिक्स आउजन, एंटरीग लिखेंगे, ओके, तो यहां सिक्स आउजन में से टैन परसंट माइनस करते हैं, तो 600 माइनस होगा, 5400 पर्चेस किया हुआ है, यानि पेमेंट में लिखेंगे, तो यहां देखो, पेमेंट साइड, 4 नंबर, 5400, क्या दा, 6,000 माइनस, 10 परसंटेज, ओके, 7 को आपने शोल्ड किया हुआ, प्रभित को आपने शोल्ड किया हुआ, शोल्ड करते हैं, तो पैसे मिलेंगे, यहां Cash Discount में है, तो उसकी टेक्स बुक में एंटरी करेंगे, तो यहां देखो, 3,005 परसंटेज करेंगे, तो क्या आएगा, 150 और उसे 3000 में से 5 परसंट, 150 माइ लिएगे 10 नमबर goods of the 4000 sold for the cash at a 10% trade discount and 5% cash discount यहां में 4000 में से sold गिया है यानि receipt हम में लिखेंगे पर यहां याद रखना है कि 4000 में से 10% minus करेंगे तो क्या आएगा 3600 और उसमें से 10% 5% cash discount लिखना है यानि 180 आएगा ओके तो यह 180 पहले 4000 minus 10% trade discount यानि 3600 और उसके बाद हमें 5% cash discount गिनना है तो यह 3600 में से 180 माइनस कर दे तो 3420 आएगा ओके 12 नमबर furniture of the 500 is purchased from the Gopal Furniture Mart Gopal Furniture Mart से हमने furniture purchase किया है यहां देखो cash के ऐसा कुछ लिखा नहीं है यानि credit है credit है तो यह cashbook में उसके entry नहीं होगी यह general में लिखेंगे यहां कोई entry होगी नहीं बरावर 15 नमबर 100 1000 paid to the Vishnu toward full settlement of 1020 यह 1020 हमने लेने थे पर उसकी पेमेंट करना था उसकी जगह हमने 1000 paid किया 20 रुपीज वो जो नहीं paid किया वो अमारे लिए क्या हुआ discount तो यहां payment में करेंगे 20 नुबाई और 20 discount लिखेंगे और 1000 जो अमने पेड किया वो लेगेंगे 16 नमबर 900 पेड फॉर कमिशन का पेड किया यानि payment मेंट लिखेंगे commission एकाउंट 900 फिफ्टीन हंड़ेड रिसीव फ्रॉम कम्लेड टुवर्ड फूल सेटलमेंट ओफ 1516 यहां देखो यह हमें कम्लेड के पास से लेने के रिसीव लिखा है यानि लेने थे कितने 1516 बराब तो उसने सिर्फ 1500 दिया यानि 16 जो रुपीज थे 60 रुपीज तो वो हमारा क्या हुआ डिसकाउंट हुआ तो यहां डेबिट साइड लिखेंगे रिसीव में 60 डिसकाउंट में लिखेंगे और 1500 कहां लिखेंगे यह एमाउंट में ओके पेड 2000 for the salary and 400 for wages यह दोनों पेड किया है तो पेड किया है यानि क्या लिखेंगे इस साइड पेड में salary and wages डोनों की अमाउंट लिख देंगे goods of the 2000 purchase from the from विश्वा for a cash at 10% trade discount and 10% cash discount तो simple चीज़े purchase किया है cash में तो 20,000 में से 10% माइनस कर दे तो 1800 आएगा बराबर और 1800 में से 10% माइनस कर दे 1800 का 10% 180 और वो माइनस कर दे तो 1620 आएगा ओके cash of 4000 about in the business business में cash लाए हुए है तो यहां capital होगी owner लाता है इसलिए तो यहां क्या लिखेंगे debit side receipt में लिखेंगे ओके क्योंकि business में आया machine of the 8,000 is purchased from the महेश्वरी इंजिनियर फॉर वीच 500 इस फुल पेड एंड बैलेंस अमाउंट इस एगर तो भी पेड आफ्टर वन मन हमें machine purchase किया 8,000 का बराबर पर हमने payment क्या दिया 500 का बाकी का payment नहीं दिया तो उसकी entry नहीं करेंगे और वो आगे हम next month में ले जाएंगे ओके discount का total ही करना है उसमें balance निकालना नहीं है करेंगे